कह रहा है which of the following statement is are true, इसमें से कौन सा या से कथन सत्य है। तो कथन की सत्यता की जांच करनी है। तो देखिए पहला जो आपको स्टेटमेंट दिया है root one plus root two plus root three plus root four plus root five plus root six, ये कथन जो आपका दिया हुआ है बिल्कुल सत्य है। जितना देर मुझे पढ़ने में लगा है उतना ही देर मुझे डिसाइड करने में लगा है कि ये इससे बड़ा है। इसके बाद देखिए जो अगला स्टेटमेंट दिया है आपका root ten plus root twelve plus root fourteen is greater than three root twelve, ये स्टेटमेंट गलत है। ठीक है, दोनों चीज़ें मैं आपको समझाता हूँ कि मैंने इतना जल्दी कैसे डिसाइड किया और आपको किन स्किल्स पे काम करना है कि आप भी इतना ही तेज इसको डिसाइड कर पाएँ। देखिए पहले क्वेश्चन में क्या हुआ कि जब मैं ऐसे आगे बढ़ रहा था ना, पता है मैं क्या कर रहा था, मुझे पता था ये वन है और ये वैल्यू टू है। ठीक है, तो ये टू पॉइंट समथिंग होगा, तो मैं two two plus two plus लिख के छोड़ दे रहा हूँ, मेंटली सोच रहा हूँ। और ये वैल्यू क्या है, वन प्लस, और ये भी वन प्लस। आप इनका केवल सम कर लो, टू प्लस को टू समझो जरा, तो ये सिक्स और थ्री कितना हो गया, नाइन हो गया, नाइन प्लस। अब जरा ध्यान देना, नाइन प्लस से तो काम नहीं चलेगा, क्योंकि केवल नाइन प्लस बोलने से हमें नहीं पता कि वो दस से बड़ा है या दस से छोटा है, हमें बस ये पता लग रहा है कि नंबर नौ से बड़ा है। तो मैंने कहा थोड़ा सा और करीब जाते हैं, तो रूट टू और रूट थ्री की वैल्यू हमें मालूम है कि वन पॉइंट फोर होता है, वन पॉइंट फोर समथिंग, और ये वन पॉइंट सेवन समथिंग होता है। आपको पता है, आपको वैसे ही जब आपने वन प्लस और वन प्लस लिखा था तभी आपको नाइन प्लस मिला था, और फिर मैंने इन दोनों को केवल थोड़ा सा और करीब लिखने की कोशिश करी, मुझे प्लस वन मिल गया। अब आपका नंबर क्या होगा, टेन प्लस होगा कि नहीं होगा? आप देखो इसको, इसको मत ही पता करो, ये नंबर मुझे दिख रहा है कि ये टेन प्लस होगा, तो टेन प्लस आपका नंबर हो गया और वो टेन से बड़ा होगा ही होगा। ठीक है, तो आपका पहला स्टेटमेंट करेक्ट हो गया। तो ये मैं क्विकली आइडेंटिफाई कर पाया जब मैंने इसको देखना शुरू किया। अब आपको ये सवाल अगर exam में पहली बार भी दिख रहा है तो आपको पैनिक नहीं होना है, आपको सिंपली कंपैरिजन करना है लेफ्ट हैंड साइड का राइट हैंड साइड से। ठीक है, तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना कि लग गए इसकी पावर पता नहीं क्या स्क्वायर स्क्वायर करके देखने लगे, ऐसा कुछ भी करने की इसमें ज़रूरत नहीं है। आप सिंपली बस ये काम करो कि आप थोड़ा सा अप्रॉक्सीमेशन इस तरह से सोचने की कोशिश करो और जो आता है वहीं से स्टार्ट करो। मुझे क्या आता है, वन और टू तो पता ही है आपको, बचपन से मालूम है, तो वन और टू और ये टू प्लस होगा और ये टू से कम होगा। इसको इस्तेमाल करके हमने शुरू किया, नौ से बड़ा मिला मुझे, नौ से बड़ा मिला पर उससे काम नहीं बना, तो मैंने कहा चलो रूट टू तो भी बचपन से मुझे मालूम है वन पॉइंट फोर, रूट थ्री भी मुझे बचपन से मालूम है वन पॉइंट सेवन समथिंग। तो इन दोनों को जोड़ने से ही मुझे एक और मिल गया, एक एक्स्ट्रा मिल गया। अब मैं बोल सकता हूं कि ये टेन प्लस है, बड़ा हो गया। अब बताओ इस क्वेश्चन को करने में कौन सा आपको हाई लेवल स्किल चाहिए? छोटी सी नॉलेज, वो भी बचपन से आती है, उसका इस्तेमाल किया गया है, बस एक सिंबल लगा दिया गया बीच में, इससे बड़ा है कि नहीं है, तो क्या दिक्कत है, कर लेंगे। अब जरा इस क्वेश्चन को ध्यान से देखते हैं।
ये दिया हुआ है आपको root ten plus root twelve plus root fourteen और ये वैल्यू आपको दी है greater than three root twelve, ठीक है, ये वैल्यू आपको दी हुई है। अब आप जरा ध्यान से देखो तो इसका तो मैं इसको हटा दूं यहाँ से और यहाँ मैं टू कर दूं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये आ गया आपका टू रूट ट्वेल्व और ये वैल्यू आपकी क्या आ गई root ten plus root fourteen, ठीक है। इधर हो गया टू रूट टू, मैंने एक रूट टू रूट ट्वेल्व उधर दे दिया। अब मुझे स्क्वायर करना है, स्क्वायर करके आप देखो जरा ये वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी, चौबीस मिलेगी, दस और चौदह चौबीस plus two root one forty, यहाँ आपको क्या मिलेगी greater than four into twelve forty eight. आप जरा ध्यान से देखो, ये अगर चौबीस है तो ये आपकी वैल्यू कितनी होनी चाहिए, ट्वेंटी फोर प्लस होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? बिल्कुल होनी चाहिए, ये वैल्यू ट्वेंटी फोर प्लस होनी चाहिए, तभी ये फोर्टी एट से बड़ा होगा। लेकिन ये वैल्यू ट्वेंटी फोर प्लस नहीं है। ये ट्वेंटी फोर प्लस क्यों नहीं है? क्योंकि ये वैल्यू आप अगर ध्यान से देखेंगे वन फोर्टी को, तो ये वन फोर्टी फोर से कम है। अगर ये वन फोर्टी फोर से ज़्यादा होती तब बाहर आता ट्वेल्व से ज़्यादा और ये ट्वेंटी फोर प्लस हो जाता, लेकिन ये कम है उससे। तो ये वैल्यू तो मुझे साफ साफ दिख रहा है कि ट्वेंटी फोर से कम है, तो ये वाला स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत हो गया। ये स्टेटमेंट आपका सही बिल्कुल भी नहीं है, ये स्टेटमेंट आपका सरासर गलत है। अब देखिए यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको थोड़ा समझाना चाहता हूँ, ये आपको कहीं ना कहीं समझने की ज़रूरत है कि मैं जब इस क्वेश्चन को खैर कर रहा था तो मैंने मेंटली आपको बताया, मैंने वही किया जो मैं ऊपर कर रहा था कि मैंने चीज़ों को अप्रॉक्सीमेट किया, पर यहाँ मैं आपको मजबूरी में कुछ और दिखा रहा हूँ। क्यों? क्योंकि जब तक मैं आपको इस स्किल तक अप्रॉक्सीमेशन सिखा पाऊंगा, ठीक है, मैं आपको समझाता हूँ, तब तक थोड़ा सा मुझे कैलकुलेशन की क्लासेस आपके लिए लेनी पड़ेंगी, इसलिए मुझे ऐसे रूट में जाना पड़ा। एक चीज़ से मैं आपको और सावधान करता हूँ कि देखिए हुआ क्या है, पेपर में जिस तरह के सवाल आए हैं, अब लोग इसको भी फॉर्मूला बना के पेश कर देंगे, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। और वो फॉर्मूला कैसे बनाएंगे मैं आपको ये भी बता देता हूँ। वो कहेंगे कि देखो यहाँ रूट दस है, यहाँ रूट बारह है, यहाँ रूट चौदह है, ठीक है। सिंप्लीफाई करके यहाँ पहुँच गए। अब देखिए ये जो वैल्यू है बारह आपकी, वो चौदह और दस का मिडिल वैल्यू है, चौदह और दस का मिडिल वैल्यू है कि नहीं है, बारह। तो इसको आप क्या लिख सकते हो, root of twelve minus D, इसको आप लिख सकते हो root of twelve plus D, ठीक है। और ये वैल्यू वो कहेंगे है टू रूट ए के बराबर। अब इसका स्क्वायर करेंगे, जो हम नंबर्स के टर्म में कर रहे हैं, जहां पर हम बेसिक अंडरस्टैंडिंग ले रहे हैं। अब देखो फॉर्मूला कैसे बनता है, मैं आपको दिखा रहा हूं कि फॉर्मूले का कारखाना ये कैसे तैयार किया जाता है फॉर्मूला, ठीक है। इसी में देखो इसको ऐसे जनरलाइज कर दिया। फिर आपने कहा नहीं नहीं कोई जरूरी थोड़ी ना हर सवाल में टू आएगा। मैंने यहाँ ट्वेल्व को ए लिखा था तो ट्वेल्व को ए कर दो, क्योंकि कोई जरूरी तो नहीं कि हर बार ट्वेल्व आएगा, है ना। तो ये हो गया A minus D, A plus D, ऐसे हो गया। आप जरा स्क्वायर करना तो आपको मिला ए माइनस डी, यहाँ से मिला ए प्लस डी, तो ये हो गया टू ए, ये हो गया टू ए, ठीक है। प्लस आपका होगा two root A square minus D square, और यहाँ से आपको क्या मिलेगा फोर ए, दिख रहा है। अब आप कहोगे ये टू ए को मैं राइट हैंड साइड में ले जाऊंगा तो ये मुझे अल्टीमेटली देखो क्या मिलेगा, A square minus D square मोर देन, ठीक है, यहाँ पर आप टू ए उधर ले जाओगे, टू ए उधर जाएगा तो ये अल्टीमेटली ए बचेगा। अब देखो अगर मैं ये स्टेटमेंट आपको दूं तो ये तो हमेशा गलत होगा, है ना, क्योंकि A square minus D square तो ए से छोटा है, तो वो अगर ए से छोटा है तो इसका स्क्वायर रूट ए से छोटा होगा, ठीक है, ये इसका स्क्वायर रूट ए से छोटा ही होगा क्योंकि ये ए स्क्वायर से छोटा है, तो ये स्टेटमेंट कभी सही नहीं होगा। तो एक्चुअली फॉर्मूले कैसे बन जाएंगे मैं आपको बता रहा हूँ। फॉर्मूले ऐसे बन जाएंगे कि अगर आपको कोई इस तरह की वैल्यू दी है, ठीक है, कि ये वैल्यू आपका लेट से इस तरह का एक्सप्रेशन जो मैंने यहाँ पर आपके सामने लिखा है, इसको अगर आपने ए एज्यूम किया और ये आपका क्या हो गया ए माइनस डी और ये आपका ऐसे हो गया, तो एक्चुअली जो फॉर्मूला मैंने लिखा था वो फाइनली कन्वर्ट कैसे हो गया ऐसे, समझ रहे हो। ये फॉर्मूला आपको ऐसे रटा दिया जाएगा और कहेंगे इसको रट लो, ऐसा सवाल आएगा तो लगा देगा। सवाल ये कितने केसेस आप रट के जाओगे, कितने केसेस रट के जाओगे, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ कि हर चीज़ रटने की कोशिश मत करो। exam में वो पैटर्न खोजते जाओगे कि अच्छा ये कम है उतना बराबर है कि नहीं है, है ना, काइंड ऑफ। जब आप चीज़ों को समझते हो ना तो अपने आप चीज़ें लिंक होने लगती हैं, मतलब it's not a difficult task, you know, आप अपने आप ये चीज़ अगर यूज होना होगा तो हो जाएगी, क्योंकि आपको नंबर्स के टर्म में ये चीज़ें ये, ये चीज़ पता है, ये पैटर्न मैंने आपको नंबर्स के टर्म में दिखा दिया, पर मैं कभी सपोर्ट नहीं करता हूँ कि आप इस तरह के फॉर्मूले रट लो, ठीक है, मत रटिएगा, वरना अननेसेसरी बहुत सारे कंफ्यूजन हो जाते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या है, अगर आपने अप्रॉक्सीमेशन करना शुरू किया तो यहाँ पर आपको थोड़ी सी तकलीफ आ सकती है, क्योंकि ये काफ़ी क्लोज अप्रॉक्सीमेशन होगा, वो भी आप यहाँ देख सकते थे। ये वैल्यू 140 और रूट एक सौ चौवालीस, they are very close in nature. तो जैसे आपने रूट दस का अप्रॉक्सीमेशन किया, आप रूट दस का अप्रॉक्सीमेशन आप करने जाओगे तो आपको पता है 3.2 का स्क्वायर जो होता है वो 1024 होता है, तो ये 3.2 से तो कम होगा, 3.2 से थोड़ा सा कम होगा। और 3.1 का स्क्वायर 961 होता है, 9.61। ये वैल्यू रूट बारह दी हुई है, इसको तो हम उधर ही लेके चले गए, टू रूट ट्वेल्व कर दिया हमने, है ना। टू रूट ट्वेल्व को आपको पता है फोर को टू बाहर निकाल लो तो अल्टीमेटली ये सिक्स रूट थ्री बचेगा यहाँ पर, ठीक है, सिक्स रूट थ्री बचेगा क्योंकि मैंने टू और बाहर निकाल लिया। तो आप जरा ध्यान से देखना यहाँ पर ये वैल्यू जो आपकी बची है अब रूट फोर्टीन, ठीक है, रूट फोर्टीन को जरा ध्यान से देखो, आप कहोगे 1296, मुझे पता है कि 1296 की अगर मैं बात करूं ऐसे तो वो 3.6 का स्क्वायर होता है, पर ये 1296 ये 14 के पास है, है ना। तो अगर ये 14 के पास है तो आपको थोड़ा और आगे बढ़ना पड़ेगा, आपको 37 स्क्वायर के बारे में सोचना पड़ सकता है, आपको 38 स्क्वायर के बारे में सोचना पड़ सकता है। तो वो स्किल्स आपकी थोड़ी सी क्विक होनी चाहिए। मतलब जब मैं बात करूं कि आपको स्क्वायर कैलकुलेशन की बात करूं, अगर वो आपकी क्विक है तो आपको टाइम नहीं लगेगा। जैसे मैं कहूं 37 का स्क्वायर निकालना है आपको, तो 37 का स्क्वायर अगर आप निकालने जाते हो तो होता है 1389, तो 37 का स्क्वायर आपका होता है 1369। कैसे? ठीक है, ये स्क्वायर कैलकुलेशन की टेक्निक आपको आई आइकन पे क्लिक करोगे तो मिल जाएगी, आप देख लेना वहां से। तो ये वैल्यू जो मुझे मिल रही है, आप देखो ये मुझे निकालने में मिल रही है 37 स्क्वायर में, ठीक है।
तो ये वैल्यू 13.69 हुई, लेकिन ये 37 का स्क्वायर, अब मैं अगर 38 का स्क्वायर निकालने जाऊंगा तो मैं 14 से बाहर निकल जाऊंगा, ठीक है। 38 का स्क्वायर अगर आप निकालने जाओगे तो आप 14 से बाहर निकल जाओगे। तो कहीं ना कहीं ये वैल्यू मुझे पता लग गई कि 37 और 38 के बीच में, यानी 3.7 समथिंग होने वाला है, है ना। अब देखो अगर आप इन दोनों का सम करते हो, अगर आप इन दोनों का सम करते हो तो आपको मिल जाएगा ये 6.9 यहाँ पर मिलता हुआ आपको दिख रहा है, और ये 6 इंटू कितना मिल रहा है 1.7, है ना। और ये जो वैल्यू आपकी 3 थी, ये चूंकि मैंने 2 कर दिया था ना, इधर आपको राइट हैंड साइड लेके आ गए थे हम, तो ये 2 हो गया, और ये वैल्यू आपकी फिर यहाँ पर 2 इंटू टू फोर हो जाएगी, सॉरी इसको आप 4 कर लो, फोर रूट थ्री हो जाएगा ना, 4 इंटू, तो ये वैल्यू आपकी कितनी आ रही है 6.8 आ रही है। अब देखिए इस लेवल ऑफ अप्रॉक्सीमेशन से जब आप आगे बढ़ोगे ना तो ये आपका सही नहीं होगा, यानी यहाँ पर और क्लोजर अप्रॉक्सीमेशन चाहिए, ठीक है। तो वो क्लोजर अप्रॉक्सीमेशन के लिए I was able to decide, मैं 2 अंक तक निकाल लेता हूँ रूट बिना किसी समस्या के, कि सेकंड डिजिट भी इसकी क्या होगी वो भी मेरा निकल जाता है आराम से, ठीक है। तो वो लेवल ऑफ अप्रॉक्सीमेशन अगर आपका होगा तो आप शायद इसको भी सीधा डिसाइड कर पाओगे, पर उसमें थोड़ा टाइम लगेगा, इसलिए मैंने आपको एक अल्टरनेट रूट दिखाया है। अल्टरनेट रूट को आप फॉलो करिए, कोई तकलीफ नहीं है, ठीक है। बट ये फॉर्मूले की तरह मत रटिएगा, ठीक है। आप प्रोसेस समझो, exam में सब कुछ अपने आप हो जाता है।